Hello friends, welcome back to my channel Aru Singh channel. आप बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरे वीडियो की न्यू नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, मेरा चैनल बिल्कुल फ्री है। तो आज जो बना रही हूँ मैं, ये TikkiChaat है जो बहुत ही स्पेशल बनेगी और बहुत ही करारी और चटपटी बनेगी। तो इसके लिए क्या-क्या लिया है वो मैं आप लोग को दिखा देती हूँ यहाँ पे। तो थोड़े से मैंने वेजिटेबल भी इसमें ऐड कर रही हूँ, जैसे कि कैरेट और शिमला मिर्च। तो यहाँ तीन मीडियम साइज़ के बॉयल पोटैटो हैं और यहाँ पे दो चम्मच जितना बहुत ही बारीक मैंने लहसुन को इस तरह से काट लिया है, बिल्कुल बारीक चॉप कर लीजिएगा। और यहाँ पे थोड़ा सा ब्रेड क्रम्स लिया है मैंने और थ्री टेबल स्पून जितना यहाँ पे मैंने चावल का आटा लिया हुआ है और टू टेबल स्पून यहाँ पे मैंने भुना हुआ बादाम है ये, जिसे इस तरह से मैंने तोड़ लिया था इसमें और छिलके को साफ़ कर दिया था। तो जितना कैरेट लीजिएगा उतना ही शिमला मिर्च लीजिएगा और उतना ही प्याज लीजिएगा, इसका मेजरमेंट आप ऐसे ही रखिएगा। तो ये मैंने तीन तीन टेबल स्पून जितना तैयार किया हुआ है। और थोड़े से पुदीने के पत्ते और धनिया के पत्ते हैं, साथ में हाफ लेमन है और दो हरी मिर्ची को इस तरह से बारीक काट लिया है। तो ये सारे सामान तो चाहिए होगा आपको मसाला तैयार करने के लिए, साथ में कुछ पाउडर मसाले भी चाहिए होंगे जो मैं आगे आपको दिखाऊंगी। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई को हीटअप कर लिया है और टू स्पून जितना यहाँ पे ऑयल ऐड कर दिया है मैंने। ये बस हल्का सा कैरेट और जो हमारा शिमला मिर्च है उसे ही सौटे करूँगी। और यहाँ पे मैंने ऑयल में सबसे पहले लहसुन ऐड कर दिया है और साथ ही हरी मिर्ची भी ऐड कर दिया है। इससे ऑयल में पूरी अच्छी तरह से इसकी खुशबू आ जाएगी। उसके बाद कैरेट और शिमला मिर्ची साथ साथ इसको ऐड कर देंगे। कुछ भी ज़्यादा भूनना नहीं है, रोस्ट नहीं करना है। इनमें हल्का हल्का जो पानी होता है ना, मॉइस्चर होता है, उसे ही बस ड्राई करने के लिए मैं ये वाला स्टेप ले रही हूँ, अदरवाइज़ सब कुछ इसमें रॉ ही मिक्स करना है। तो इस तरह से आप हल्का सा इसे सौटे कर लीजिए ताकि इसका मॉइस्चर उड़ जाए। शिमला मिर्ची ऐड करने के बाद आप तुरंत ही एक दो बार चलाकर फिर ऑनियन भी इसमें ऐड कर दीजिएगा। प्याज ऐड करने के बाद बस हल्का सा इसे एक दो बार बस इस तरह से चला लें। और उसके बाद जो आपने बॉईल किया हुआ पोटैटो था उसे तोड़ लें और तोड़ के इसमें मिक्स कर दीजिए। आलू मिक्स करने के बाद उसके बाद पुदीना पत्ता और धनिया पत्ता उसे भी इसमें डाल दीजिए।
वन टीस्पून जितना इसमें कुटी हुई लाल मिर्च भी ऐड कर दीजिए, इससे बहुत ही चटपटा स्वाद आएगा। उसके बाद जो हमने बादाम तोड़ के रखे हुए थे, इसके छिलके को साफ़ कर लीजिएगा, उसे भी यहाँ पे ऐड कर दीजिए। और यहाँ पे मैं ये चावल का आटा इसमें मिक्स कर रही हूँ, जो कि थ्री टेबल स्पून था। कम या ज़्यादा आप मिक्स करने के बाद इसमें और ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पे काला नमक मैं ऐड कर रही हूँ, ये ज़रूर ऐड कीजिएगा, इससे टेस्ट बहुत ही चटपटा हो जाता है। काला नमक ज़रूर ऐड कीजिएगा। साथ ही थोड़ा सा मैं सादा नमक भी इसमें ऐड कर दे रही हूँ। उसके बाद लेमन जूस इसमें ऐड कर दीजिए, हाफ मैंने लेमन लिया है। और अब इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। मिक्स करके आप इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ दीजिएगा। उसके बाद इसकी टिक्की बना के हम तैयार करेंगे। तो अच्छी तरह से मिक्स कर लें। जब ये अच्छी तरह से पूरी बाइंड हो गया था तो फिर मैंने यहाँ पे टिक्की बनाना स्टार्ट कर दिया है इसे। तो हल्का सा ऑयल अपने हाथों में लगा लें और दोनों हाथों में इसे मिक्स करके फिर टिक्की बनाना स्टार्ट कीजिए। तो आप डो लीजिए, उसको बड़े साइज़ का लीजिएगा। देखिए जितना बड़ा मैं ले रही हूँ, टिक्की मोटी ही हो तो अच्छी लगती है, ज़्यादा पतली मत बनाइएगा। और इस तरह से फिंगर से प्रेस करके आप इसे शेप दे दीजिए। तो देखिए मैंने कितनी थिक बनाई है, तो आप इसे इतना ही थिक बनाइएगा, पतली टिक्की अच्छी नहीं लगती है। तो मैंने सारी टिक्की तैयार कर ली है। तो तीन मीडियम साइज़ के आलू में यहाँ पे छः टिक्की बन के तैयार हो गई है। तो ये डिपेंड करता है आप कितनी बड़ी टिक्की बना रहे हो उसके साइज़ के भी ऊपर। तो यहाँ पे कढ़ाई में मैंने टू टेबल स्पून जितना ऑयल डाल दिया था और इसे अच्छी तरह से मैं कोट कर दे रही हूँ ऑयल को, ताकि टिक्की जब कढ़ाई में डालूँ तो वो चिपके नहीं। तो मैं इसे सैलो फ्राई कर रही हूँ, डीप फ्राई नहीं कर रही हूँ। तो टिक्की हमारी क्रंची बने इसीलिए मैंने इसके अंदर चावल का आटा ऐड किया था, ताकि मुझे डीप फ्राई करने की ज़रूरत ना पड़े। और उसके ऊपर से मैं इस तरह से ब्रेड क्रम्स भी कोट कर दे रही हूँ, तो ये डबल क्रिस्पी हो जाएगा, अंदर से चावल के आटे से और बाहर से ये ब्रेड क्रम्स से। तो देखिए बिल्कुल कम ऑयल में मैं इसे रोस्ट कर रही हूँ। ऑयल अगर कम होता जाएगा तो आप ऊपर से एक दो टीस्पून जितना ऑयल आप डालते जाइएगा और इसे रोस्ट करते जाइएगा। तो इस तरह से टिक्की आप तैयार कर लें और इसे सेलो फ्राई कर लें। आपके ऊपर है, आप चाहें तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तो उसके लिए आप ब्रेड क्रम्स लगाकर इसे 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख दीजिएगा, तो ये और अच्छी तरह से तल जाएगी।
सिक जाएगी। तो यहाँ पे मैं सैलो फ्राई कर रही हूँ, तो इसलिए बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे मैं इसे सेक रही हूँ, क्योंकि अंदर से अगर ये कच्चा रह गया तो चावल का आटा कच्चा रह जाएगा। तो जी हाँ, चावल का आटा डाला हुआ है, इसलिए मीडियम फ्लेम पे आप इसे रोस्ट कीजिए। तो देखिए ये कितनी अच्छी तरह से सिक रही है, बिल्कुल क्रिस्पी क्रिस्पी बन रही है ये टिक्की हमारी। तो थोड़े थोड़े ऑयल में आप देखिए कितना अच्छा से ये रोस्ट हो रहा है, बिल्कुल कम ऑयल में। यहाँ पे टिक्की को रोस्ट करके निकाल लिया है प्लेट में। देखिए कितनी करारी और क्रंची बन के तैयार है ये। तो चाट के लिए मैं इसे कैसे असेंबल कर रही हूँ वो अब मैं आपको दिखा देती हूँ। अगर आप चाहें तो प्याज और लहसुन स्किप कर सकते हैं, ये बिना लहसुन प्याज के भी बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे गाढ़ी थिक दही को इसके ऊपर कोट कर दिया है। उस, उसके बाद यहाँ पे धनिया चटनी मैं ऐड कर रही हूँ। तो इसे किस तरह से असेंबल करना है ये टोटली आपके ऊपर है, जो आपको पसंद है वो ऐड कर सकते हैं, जो भी आपके घर में अवेलेबल है आप उसे इसके ऊपर टॉपिंग कर सकते हैं। तो धनिया की चटनी डाल दिया है। फिर उसके बाद मैंने सोंठ की चटनी यहाँ पे डाल रही हूँ। अगर आपके घर में सोंठ की चटनी बनकर रेडी नहीं है तो मार्केट में इमली की चटनी मैगी पिचकू करके आती है, आप उसे डाल सकती हैं, वो भी बिल्कुल सेम टेस्ट देता है। तो उसके बाद यहाँ पे मैंने रेड चिली फ्लेक्स ऐड कर दिया है, रोस्टेड जीरा पाउडर ऐड कर रही हूँ और काला नमक तो ज़रूर डालिएगा, ये बिल्कुल मस्ट है। कोई भी चाट में बिना काला नमक के टेस्ट नहीं आता है। तो थोड़े से अनार के दाने यहाँ पे मैं डाल रही हूँ। आप यहाँ चाहें तो कद्दूकस किया हुआ गाजर और चुकंदर भी डाल सकते हैं और थोड़े से आलू भुजिया सेव डाल दिया है यहाँ पे मैंने। तो देखिए ये इस तरह से बनके तैयार है चाट हमारी। तो ये Chaat recipe आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मिलती हूँ फिर मैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक आप रखिए अपना बहुत सारा ख्याल। Take care, bye bye.